हेलो फ्रेंड्स, मैं आपको आज खीर बनाना बताऊंगी induction पर। इसके लिए मुझे दूध चाहिए और राइस चाहिए भींगे हुए। आप इसमें चावल ले सकते हैं या फिर किनकी ले सकते हैं। अब इसके अंदर करने के लिए सबसे पहले हमें induction ऑन करना पड़ेगा। induction ऑन करते ही हमें इसमें सिम पे हमें दूध बॉईल करके रख लिया है। अब इसके लिए सबसे न्यू टेम्परेचर 200 ले लेंगे। अब इसमें थोड़ा हमारा दूध कम है तो इसके लिए हम इसमें और दूध डालेंगे। हम लगभग कम से कम 1 किलो दूध की खीर बना रहे हैं। और इसके अंदर हमारे पास जो मलाई पड़ी थी वो भी हमने इसमें ऐड कर ली है और थोड़ी हमारे पास कल की ताज़ा मलाई निकली थी वो भी इसमें हमने ऐड कर ली है। अब इसके लिए हमें थोड़ा सा इसको हिलाना है। हिलाने के बाद हमने जो चावल भिगोए थे वो इसके अंदर हमें डालने हैं। ये हम इसके अंदर चावल डाल देंगे और फिर इसको चावल को हम इसमें हिलाएंगे। अब चावल जब तक इसमें हम हिलाएंगे जब तक ये गल ना जाए। अब हमें इसका टेम्परेचर बढ़ा देना है, ये कम से कम 400 कर देना है क्योंकि हल्की आंच पे ये इसमें गलते रहेंगे, नहीं तो लगेंगे नहीं, और बीच बीच में आपको इसको हिला देना है। अब ये देखिए हमारे चावल ये बन के तैयार हो गए हैं और ये गल गए हैं। इसको गलने का हमें चेक करने का तरीका है कि हम चावल को ऐसे दबा के देखें, यदि ये अपना टूट जाता है तो ये मतलब ये गल गया है, और थोड़ा सा भी रहता है तो ये कच्चा रह जाता है। लेकिन हमारा अभी ये गल चुका है। अब इसको हिलाना है और इसके बाद हमें इसके अंदर चीनी ऐड करनी है। तो चीनी ऐड करने के लिए हमें इसमें 2 कटोरी चीनी निकालेंगे।
2 कटोरी चीनी के लिए हमें 2 कटोरी इसमें चीनी डालनी है। 1, और कम खाना चाहते हैं आप, खीर में थोड़ी कम चीनी डालना पसंद करते हैं तो हम इसमें 1.5 के करीब डालेंगे, 1.5 करीब इसमें चीनी डाल देंगे। और फिर मीठा कम ज़्यादा हो आप टेस्ट करके फिर अपना कर सकते हैं। इसमें चीनी घुलने तक हम इसको हिलाएंगे। और टेम्परेचर हमारा अभी 400 है तो हम 200 पे कर देंगे, जिससे कि वो नीचे हमारी जो खीर है लगे, लगे नहीं और इसके अंदर रहे। अब हमारी ये चीनी इसमें मैश हो गई है, घुल गई है। तो अब इसमें हमने थोड़ा सा बादाम इलायची इसके अंदर डाल देना है। और थोड़े से हम किशमिश ले रहे हैं, अभी डाल रहे हैं, और थोड़े से हम जब सर्व करेंगे तो ऊपर से डाल देंगे। और थोड़े ही हमने बादाम निकाल के रख ली हैं, ये सर्व करते समय ऊपर से हमें डाल देना है। खीर बन के रेडी है। तो आज फिर हम इंडक्शन ऑफ कर देंगे और हमारी बन के तैयार है। अब इसको हम सर्व करेंगे।